मैंने सुना है कि आपे जैपुर के अंदर बेंगल्स बौत फेमज हैं जिसा सबसे पर दो नमस्का जी यहां जैपुर में वेंगल्स सालों से प्रता चलती आ रही है यहीं पर ही चूड़िया बनी है जिजात नहीं होई है और पुरे दुनिया बर में यहीं से ही जाती है और हम खुद नेशनल अवाड़ेटे हैं हमारे दादेटेजी सान निस सो प चानझपुलबजे नारगह वर चोराया हैं तो तो से अपकी बिजनस नामके भी नाम od वोज़ आपकी शॉप के बैंगल्स बताई जो सीजनल होते हैं या फिर जो लेडिज को ज्यादा पसंद आते हैं किस टाइप के जादा फैमस है यह बता देता हूं यह ब्रास होता है इसके अंदर क्या होता है यह सेट होता है चार चूडी दो कड़े यह ब्रास अल ओवर वल्ड बिखता है ऐसा नहीं कि जैपूर में बिखता है या इंडिया में या ओल ओवर वल्ड ब्रास आल टाइम डिमांट में रहता है इसको जैसा मैं आपको खुला बताता हूं एक बार देखिए यह इस तरीके से आता है जिसमे जो चार तो by executive her बारिक एप उकए इसको से बनाके इस तरीके का इतला र्होता है जो इतना एक में पहने जाता है और इतना एक में से दोखने से बरास यह अपने ह्ल्ड रास यह अपने है यह फोल ज्यमने में आप आपको देंक पाएं गे एक सट की कहमत 6 00 дополн पाती है पुरा आपको अवलेबल मिलेंगे जो आपको कलर आपकी साडी का कलर हो लहंगे का कलर हो अवलेबल इन माई शौग एक यह चीज आएगी और एक मापको नेफ्स बतलता हूं एक यह आएगी आपको खुद को यूनिक लगई हो गया जी यह भी ब्रास ही है पर इसमें मीनाकरी का काम होता है अच्छा यह ब्रास तो है पर इसमें मीनाकरी देखेंगे आप यह मीनाकरी गोल्ड जैसा लगता है इसमें सारी चीजे हाथ से लगाए गी और यह भी वही चीज है चार चूडियां आयती है और दो कड़े आते है इसको भी ब्रास नीचे बेस ब्रास का ही होता है उपर मीनाकरी और इसमें स्टोन जो आपको पहले दिखाया था वह स्टोन ही मीनाकरी है इसकी प्राइज आपको पड़ती है 150 दबा परता है अच्छी यह डबा 600 रुपीज का है जी हाँ एक सेट 150 रुपीज यह होलसल प्राइस बता रहा हो आपको रिटेल नहीं है और यह पूरा बोक्स कोई खरीदता है तो 600 रुपीज यह पड़ेगा और 600 रुपीज यह पड़ेगा यह 100 रुपीज सेट है इसमें छे सेट यह बया है यह तो पूर करकार सो ही यह भारीज कालरें लाफ कोई कोई अरुप सेट यह पूरीज को बोलते ह 53 ही हो आपको प्रुआ कि पुराँ बॉक्स पड़ता है, एक बंडल में, इसमें 12 कलर आते हैं, एक बंडल में, ये भी ब्राज है, और में दिखाता हूं और अच्के, इसे बोलते हैं धालू पंगडी कडा, क्या भूलता है? धालू बंगडी कडा, धालू बंगडी कडा, जी, कडा जी यह देखिए यह इस तरीके से होता है यह आप चूडिया पहनने के बाद एक आगे और एक पीछे यूँ लगा सकते हैं तेकर होंगा जी यह भी ब्रास में होता है वाइस इसको आगे पीछे लगाने के काम में आता है जैसे मैं आपको इस देखता हूं यह इसको बड़ा करने के लिए यह आगे पीछे लगा दिया जिससे क्या है यह सेट में और जान आ जाती है देखने होंगा इसको बोलते हैं बंगडी करहां इसने भी डिजाइन मेरे पाद बहुत है जितने आप मागँँगे पहुत डिजाइन है मैं आपको दिखाऊंगा तो पूरा दिन लग जाएगा इस तरीके में इसकी प्राइज आती है बहिए 80 रुपी स्पेर एक एक चीज आएगी इसी में इसी पेटंट में डूसरा आता है यह भी यह भी बंगडी कड़ा ही कहलते हैं इसमें साइड में इस्टोन का काम होता है और फेल हम यह वी 80 रुपीस पड़ेगा अब मैं आपको दिखाता हूरा जयपूर की शान वह लाग राजस्तान और जयप फूरी दुनिया मैं ग। होमेर गतल सकता तो ये बनासकता एंग डिफेड इसे कहते हैं आपनी मारवाडी भाच में और श ejang तो ने बाइ आप तो राम बान्द चीत दिखारों मत आ थ concur तो वही चीत दिखारों मत दॉज़ो यह देखनः यह बाच है यह सब हात से बनाए गईे وएया इसमें कोई भी चीज कहीं से भी मशीन का काम नहीं है इसको बनाने में एक बंडल बनाने में दो दिन लग जाते हैं आप समझो हमें बहुत महनद का काम है एक-एक हीरा उठा के गरम लाग पे काम होता है कैसे बनता फिरी इसमें क्या होता है भट्टी होती है गरम जो कोईले के जरीए लाग को गलाया जाता है और एक सेल और हत्य में डालके गोलाई दी जाती है उस कारण से थोड़ा सा ठंडा होने के बाद फिर इस पे हीरे चिपकाए जाते हैं गरम करके हीरे भी गरम करके जिसे कहते हैं सिगडी सिगडी पे तवा रखे हीरे रखे जाते हैं और उसको गरम करने के बाद इस पे चिपकाए जाता है बहुत महनत लगती है यह सिर्फ जैपूर भी बनता है यह सिर्फ जैपूर में आपको कहीं नहीं मिलेगा आप यह सिर्फ कर लिजेगा जैपूर के अलावा कहीं नहीं मिलेगा इसको बोलते हैं लाक लाक प्योर Лख ल्ए विए लए लए सी के लाक लाक इसका परनॉंशेशन अलाग है लिकिन बोला जाता है लाक लाक के कड़े, लाक के बाला, इसके ही नाम से, इसमें आपको मैं हजारो डिजाइन दे दूँ ना, दो बेटा, और इस सबसे दार फेमें से जेपूर के अंदर, जेपूर में सर, आप जेपूर आईए, और अकर ये नहीं लीजिए, तो मतुरा के पेड़े निखाए तो फिर लाक के चूड़िया जेपूर के नीज दो बात हुए है, ये देखें, इसमें लाक है सर, ये प्योर लाक है सारी जीज़ है, इसमें मिल पर ये खजार डिजाइन है, आप बतारो ना, आपको दिखाते है, पर ये क्या लाक पर भी इसक्या है, पेर के सबसे लिए अलग पर बहुत सार आर्टिकल आते है, सर हमारी वेडिंग है, फोर्तो हम हस्बंड वाइप की चाहिए, तो अच्छा आप डिजाइन करके भी दे सकते हो, जी हाँ, हम डिजाइन करके भी दे सकते हो, क्योंकि हमारी खुद की मैनुक्ट्रिंग है सर, ये जैसे 250 पड़ेगा आप 50 रुपीज ही पड़ेगा आपको, ये चूडिया है, इसमे अलग-अलग पैटेंड आते हैं, जैसे आप चाहो वैसे मिल जाएंगे, आपको एक चूडियों का भी देनल पर, ये देखिए, ये चूडिया है लाग की, बड़ा बदो, ये देखिए, अब जैसे तीज आ रही तीज आ रही है, तीज पे लहरिया बिकता है, लहरिया आप समध रूँगा, लहरिया साड़ी भी आती है, लहरिया चूडियों में भी आता है, और तीज पे अगर किसी राजिस्थानी मारवाडी ने लहरिया नहीं पैना तो क्या पैना, बगए लहरिये के तीज नहीं बना पूर्ट करमाद स्पूर्द में 4 र की हैं नियु 17 नियुद बिसी विए शलख गयाँ पता जा है,Leheri विए 7 आल मेरे पक्राद का घारी सिसे तरन के लिए 17 नियुद 40 तक कि आनियु फैली talk मेरे खेमें 10 आल में 10 खेर सकूर्द के ते 2 Hindi अब लेह रिया केसे बनाएंगा अलग-अलग बनाएं और यह दखते यह लेहरिया है अलग-अलग कलर से यह सावन में इस बार तीज जो आ रही है सावन पर एक तो इक तारीक तेज है उस पर घूप पहना जाता है और इसको एक तरीकेसे कहते है पुरानी परसा चलती आ रही तक भी जा सकता हु आच्छा बोगया है बोग दोगहान करते हैं ऊपर लाख यो नापको दिखाता हूं मैंने बैस में गडुवास में भाट भाडन इजने दिखानाफ शीन ममत Si Haam डिट कलाँ देखिये ला है और आँ और इसमें नागिन बंगडी भी बनती है से नागिन बंगडी यह सब लाख है जो जेपुर की शान कही जाती है नाइस अब मैं दिखाता हूँ आपको लाल पट्टी चूड़ा अगे सर ये इसे कहते है लाल हरा चूड़ा लाख मैं इसे कहा जाता है कि इसके बगर को शादी मुकम्मल नहीं है पूरी नहीं है जब तक इसको मारवाड़ी लेडियस ये राइस्थान की लेडियस पहनेंगे ना तब तक सर वो शादी नहीं होता है इसके विज़ वज़े ये है सर सालों से परता चलती है रही है लाल हरा चूड़ा चाहिए ही चाहिए शादी में दुलन को लाल हरा चूड़ा एक बार पहना ही पढ़े लेडियस ये मारवाड़ी लोग कहते ही और हमें भी आप में भी होगा शाइद बिल्कुल चूड़े के बगए लाट के चूड़ों के इसे बोलते है लाल हरा चूड़ा ये इसे पहना जाता है जो ये सब्सक्राइब लेडिस टो जब उसके परिवार में जब खुशिया आती है तब यही चूड़ा पहना जाता है लाल हरा चूड़ा लारी बार्चा में लाल हरी पट्टी बोलते है तो ये पूरा सेट किते कर पढ़ता है ये से हंडेड रुपीज से स्टार्टे स्टोन पे क सीप बोलते हैं सका अच्छा ये सीप प्लास्टिक में ये दुलन चूड़े ही बने बना आते इसमें इसमें अधिक तर ये मशीन का ही काम होता है compute सिन जादा हाथ का काम नहीं तो ये एक्टुल में कहो तो ये जेपुर की चीछ सीज निहाए ये पलाणी दिल्ली की चीछ आजह यहां पर बिक्टी भी जाती है ऐसा नहीं है लेकर इसको लोगबा कम पसंद करते कैसे क्या है एसको मैं पता देखा भी कि राधास्तान मैं ने नहीं दिखा पेंधे की सर यह अधिक दर पंजाब में चलती है अच्छा यह हर्याना पंजाब में ज्यादघ बिक्की जात यह वाला जो आपको सेट है यह दो आठ एक हाथ का इतना है एक हाथ को और आएगा यह 200 रुपे का पड़ा है अच्छा अच्छा विकाद यह फरा मशीन का का मैं सी पे प्लास्टिक है यह देखिया प्लास्टिक अब आपको एक चीज दिखाता हूं मैं आपको उसके साथ एक भू भी दूंगा इसे बोलते हैं सब केमिकल केमिकल से अच्छा केमिकल क्यों एक कहवत है अब आलगी बोलना नी चाहिए पर आप बात हुरी है तो बताता हूं कि इंसान चल जाएगा चूड़ा नहीं किसेगा करेक्ट यह वह चीज है इसको आप कितनी उपर से फेक दो कि ना तो एक हीरा निकलेगा जी और ना सर चूड़ा टूटेगा इसमें इसी क्या खासियत है क्यों इसके बीचे वज़े यह है कि बहुत मजबूत बनाया जाता है बेस जो है इसमें इसका सीप को होता है और उप निकलेगा जो दब गया और ना केमिकल उतरेगा इसमें यह खास है हाला कि लोग इसको कम तसंद करते हैं क्योंकि यह नीचे केमिकल का आ जाता है इसलिए एक यह चीज़े सार यह मेरी दुकान तो सबसे ज़्यादा चलने वाले चीज है अच्छा आपको ऐसे दिखाता हो यह लाख है ओके लाख लाख के ओपर अपने खुद की मेनिफेक्टरिंग है खुद की मेरी खुद की फैक्टरी है जी लाख पे केमिकल चड़ाये जाता है बाख होगी और इतना मजबूर चड़ाये जाता है उसको सुखाओ के लिए की टूटे नहीं तो लाग क्यों होती यह जो चीज है मेरी यह आप अच्छे टूटेगी नहीं यह आप निकाल के देख यह तो यह तो नहीं इसका स्टोन निकलेगा और शाइनिंग सर परकरार देगी अच्छे एक पीस में गिरा के देख सकता हूं है आप अपर को अधे सर तरीक है मैं समझगी समझगी है उदर रखो एक नहीं टूट ररा है नहीं टूटे लरा है अपको कितना ही टिय यह और कॉलिटी शइनिंग किए सर उसमें तो दैसे आपने बताए को पहले वाले केमीकर होता है मतलब केमीकर से स्दॉत ह ます. इसमें इसमें ऐस स्टैनों इसमें बेस का है सीप का है सी पर इसमें बेस लाग का बेस है और उपर केमिकल चड़ाईगा बाकि दूसरे जितने भी पीस बताए आपने वह तो गिरेंगे चूड़ाएंगे इसके अलावा इसके अलावा सर देखे यह जो चीजा मैंने दिखाई थे आपको यह सब लेहरिया लाग की चूड़िया यह जो चीज है लाख भी है और टूटती भी नहीं है तो लॉंग टाइप कलती है तो इसलिए सार इसको और शाइनिंग में कोई कमी नहीं है बिल्कुल खुबसूरत भी लगती पहनने के बाद से पूरा यह सेट कितने कब रता ही है सर यह पूरा बॉक्स आता है सेवन आपको नया दे दें बिल्कुल अब यह काच का है अच्छा इसमें बेश को उपर लाख को होता है और नीचे काच है देखे आप काच दिख रहा होगा यह काच की चूडिया जारी बारिक पादी बेस काच का है और लाख उपर चड़ी यह बहुत ट्रेंड में है बहुत पस पर फिरोजाबाद भी कहा जाता है इसमें यह चूडिया भी आती है बेस नीचे काच का है और उपर लाख यह सब फिरोजाबाद का डिजाइन है जो फिरोजाबाद का जैपूर माधिया यह देखे आप सुंदर लग्ठी बिक्ती भी बहुत है शादी भी आओं है और मैं सर अब आपको लास तो नहीं कहूंगा पर बहुत लंबी हो जाएगी फिल्म नहीं पर ना दो बैस्ट चीज मेरी शौप की जो है वो दिखाने जा रहा हूँ आपको सबसे बैस्ट इसकी कॉलेटी जरकन एडी पे चूडिया आती है अज कल बहुत एक्सवंसिव आत कॉलेटी देखे सर इस टोन की ब्रास प्योर नीचे काला नहीं पड़ेगा कि खुब सुरूत भी बहुत बढ़ी आता है कि क्या क्या बोलते है इसको सर इसको बोलते है फुलवारी चूडी ब्रास पर फुलवारी प्रास एडी को मात दे देती है सर यह बिल जो 2,000 की एडी उससे बहत्रीन चीज मैं आपको दे रहा हूं ओनली फोर टूहंडर रुटीस की फोर ओनली 200 रुपे की चार मैं आपको प्रवाइड करूंगा मेरे दुकान से कॉलिटी देखे और इसमें कलर जितने आप बोलोंगे सम मेरे पास अवेलेबल है और एक आपको एडी की ओको अवेडोंे को देखे जाने को ये को आप कि यह देखेसा जो इसको ये सब इडी पर है और इसमें इस नए चूडियां है इस अब एडी पर है एडी मेंज एक स्तोन आता निए अच् righteousness एडी स्टोन आता है जिसें तो आता है प्लास्टिक निया काहें है कांश कांच जब लग जाता है ना, मेहंगाब हो जाता है वह कि प्लास्टिक आता है कांच की चूडियां कि हाकिस बॉत कांच की हbir हो बहुत एक्षाम है यह क कांच के इस तोर्म और हम चैनले भाँ में पूभी हॉंभी हॉलसेल प्राइस हॉलसेल और सच बात है सर हम तो होलसल करते हैं बहुत सारे शोरूम से में नाम नी लोगा जैपूर में यह आउटो जैपूर के भी है वो हमसे ही ले जाते हैं और बिल पंदरा बंदरा सुर रुपे का आपको दे देते हैं ऐसा नहीं है कि हम उनकी बुराई कर रहे हैं क्योंकि सब का बिजनेस है सब अपने कमाने के लिए बेटे हैं सर्व लेकिन हम आपको एक बात बता रहे हैं कि आप जब हमारे यह आये हैं तो आपको सारी चीजह हम बताएं यह हमारा करतब दे यह देखे आती है अब ऑदिकने वाल जैसे कोई बहर से फॉट्नर आ रहा है मांतों तो सब पुरे दुनिया से कोई आएगा तो लाग ही लेगा लाग लेगा और आपको इस बिजनस का काफी तजरुगा है तो आप कौन सी चीज रिकमेंड करोगे मानलो जिसे मैं आया मुझे नहीं पता कोई लेडी आती है आप कोई फिमेल आती है तो देखे शादी के लिए जाएंग तो मैं ब्राज कर जाती है पहले आपने के लिए पहल वह करते हैं कि आपने बहुत सुन्दर यूणिक चीज पहनी है लाख में हिर फिर के गोल गुमाई करके बंती ही चीज है डिजाइन अलग-अलग देएंदेंगे पर बेस लाग का होता है वक प्रास में बहुत आपन ड आप जैसा बोलो बैसा बन जाए तो यह चीज है और मालो कोई sister अगर हो किसी को gift देना हो तो सबसे बेस चीज आप मेरे अकॉर्डिंग ब्रास तो ब्रास तो ब्रास सुंदर भी लगती है और दिखने में भी अच्छी है दस लोग कूशते भी है बहुत अच्छी है जैपूर के कोई आता है में प्रास तो लेकर जाती है तो उनके फून आते हैं कि अमर को दो चार डब्ले कर दो पारसल ये कर तो बहुत खूब आते हैं रिकमेट करते ही हैं लोग एक में आपको एक चूड़ा और दिखाता हूं कलीरे आपने सुनोंगे नाम कलीरे शादी के बाद लगते हैं था नीचे लटकते रहते हैं हमने उसको चूडियों में भी डाल दिया अच्छा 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 शादी पे यहीं अजिताएं हुआ हुआ हसे बाने मिल जाएगा आपको ब्रास में मिल जाएगा दोनों में जूर कि एक पड़तांगे है यह स्थ हअंधल और sumभ थाटी है जिए जैसे कि आपने बता है कि आपकी मैनुफेक्टरिंग यूनिट है यहां पर मानलो राजस्तान की तो अपने आपने सारी बेंगल्स बता दी अब अपने एक पंजाब हर्याना वाली भी भी बताई थी मुझे वहां चलती है तो कोई आउट ओफ राजस्तान मानलो बेंगल्स प आपको यह कहाना है कि आप खुद की फोटो लियाओ सर्फ मैं तो आपके खुद की फोटो बना के चित्रकला और आपको दे दूँ मैं पर बैटा रादे किशन का कड़ा दी है लग कहने के मानलब कैसी डिजाइन हो आप उसको मैनुफेक्शन कर दोगे मैंने कहा आपको जो दुनिया में जो डिजाइन लाग की चूडिया मेटल ब्राज पर सीफ पर जो होगा हम आप लियाई है हम आपको तुरंस बना के देदें आप लोगों आपको वार्टसप पर फोटो बेजा आप उसको फिर वो देते हैं सर देते हैं मेरे फ्रेंड के भी रिसनली वेडिंग होई है उनको कड़ा चाहिए था इतना इतना चोड़ा कड़ा और खुद की वाइफ और उनका खुद का फोटो बनाना था देखें ऐसे 3D प्रेंट में फोटो डाल देते हैं यह राधा किशान है लाग पे इसमें आजवें वाइफ की डाल सकती हो है किसी इतना आप प्रोवाइड कराते है तो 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 सर आपका इस शौप का एड्रस मुझे वापस एक बार फीड से बता देगा चोटी चोपड चांदपुल बजा नारगरू शौप नंबर एक सो पच्पन वन डबल फाइम के बैंगल तो मेरा क्वेश्चन एक बार फीड से आपको मान लो क कोई साउथ इंडिया में है या कोई बी इंडिया के किसी भी पार्ट में है वहानलो आपको वाटसप के नंबर पर आपको एक फोटो बेजेगा तो मुझे स्टाप की बैंगल से तो आप उसको डिलिवर करवा देंगे बिल्कुल कराते है तो यह जो डिलिवरी चार्ज़ आपके होते हैं या कस्तुमर के अच्छा और कितने दिन में डिलिवर हो जाएंगे जैसे मैं आज ओर किया तो कब तक डिलिवर करा दो अगर वो साउथ तो तीन दिन का रस्ता तो आपकी कोई टरम सेन कंडिशन से हैं मालो जैसे कि आपको पूरा बॉक्स क्या आप कुछ हो तो आप 5 बॉक्स लिजिए दिजाइण आप लग अलग यलो यह मैं गारंटी के रहा हूं कि आप 5 बॉक्स लोगे ना एक बॉक्स की प्राइस में आपको 5 बॉक्स देऊंगा डिजैन अलग अलग ठीक है तो मिनिम्म आपकी शरत यह के कम से किंगर 5 बॉक्स आप खरीदें मेरे से लोगे तो आपको डब दे ही मैं आपको 500 के दे रहा हूं अब आप ये रिटेल में जाओंगे तो 400 तो बन सेट है बिल्कुल मैं आपको 600 600 के दे रहा हूं तो आपका यह बेनिफिट हो तो कम से कम पांच बॉक्स यह मेरा कार्ड है MKBengal तो आपका वाटसप नंबर और यह है आपके चांदपल बजार में और यह आपका वाटसप नंबर है 86190 22822 पर आपने बताई कि नेशनल आवर्ड बिल सुका आपकी शॉपको भी मेरे दादा जीत है 1975 में राश्पती आवर्ड मिला उनको उन्होंने लाग की बतके हाती चूरिया और पी तरीकेने के म आपके पुछतनी इस बिजनस को नेशनल आवर्ड मिल सुका है बेंगल्स बेंगल्स ओ थैंक्यू वेरी मच्छ ऑग थैंक्यू वेरी मच्छ ऑग थैंक्यू